हेलो दोस्तों, हर हर Mahadev, welcome to my YouTube channel. तो आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ अपना पहला ब्लॉग, जो कि मैं दो दिन पहले अपनी गांव कुलदेवी माता मंदिर के पूजा के लिए गई थी, लेकिन कुछ टाइम इश्यूज़ के चलते हुए मैं उसको आप सभी के साथ शेयर नहीं कर पाई थी। तो हम सब लोग घर से निकल चुके थे। मेरा गांव मेरे घर से पाँच किलोमीटर की दूरी पर है। यहाँ मेरे साथ जा रही हैं मम्मी, जो कि हमें पूजा करवाने लेके जा रही हैं, और मेरे साथ जा रहे हैं मेरे पतिदेव और प्रशांत भैया। ये आप देख सकते हैं हम लोग अपने गांव पहुंच चुके हैं और यहाँ हमें मिले हमारे बड़े पापा के दामाद, यानी हमारे दिल्ली वाले जीजा जी, जिनका मिलना हमारे लिए बिल्कुल सरप्राइज़ था। उनसे मिलकर हम लोगों को बेहद खुशी हुई क्योंकि उनका स्वभाव बहुत अच्छा है। और फिर धीरे-धीरे करके सब लोग हमसे मिलने आने लगे। तो गांव की जितनी लेडीज़ इकट्ठा हो गई थी उनके साथ ही हम लोगों ने मंदिर की तरफ जाना शुरू कर दिया, क्योंकि अगर सबका इंतज़ार करते तो बहुत तेज़ धूप हो रही थी और पूजा के लिए भी बहुत लेट हो रहा था।
जैसा कि आप देख सकते हैं कि गांव का नज़ारा कितना खूबसूरत लग रहा है। खेत, बाग, बगीचे, कितना अच्छा लग रहा है। हम लोग अपने मंदिर की तरफ जा रहे हैं।
और इनसे मिलिए, ये है मेरी भतीजी जो कि बिल्कुल प्यारी सी है और इसी ने मेरा पूरा वीडियो शूट किया। All credit goes to Lavi, thank you so much. तो जब तक मम्मी लोग पूजा की तैयारी कर रही थी, हम लोग आपस में कुछ एक किनारे खड़े होकर हंसी मजाक की बातें करने लगे। और फिर जैसा कि आप देख सकते हैं कि पूजा की सारी तैयारी होने के बाद मुझे भी पूजा करने के लिए मम्मी ने बुला लिया था। तो वहाँ मंदिर के पास जाकर फिर मैंने माता जी को चुनरी चढ़ाई, श्रृंगार का सामान चढ़ाया, दक्षिणा चढ़ाई और माता जी से प्रार्थना की और माता जी से प्रार्थना करके उनका आशीर्वाद लिया। फिर मेरे पतिदेव को भी बुलाया गया। माता जी के हम दोनों ने साथ में दर्शन किए, पैर छुए, प्रार्थना की, आशीर्वाद लिया। और फिर वहाँ पर जितने भी आसपास मंदिर थे, जैसे कि शंकर जी का मंदिर, हनुमान जी का मंदिर, काली माता जी का मंदिर, उन सभी मंदिरों में भी हमने दर्शन किए और आशीर्वाद लिया। आप देख सकते हैं मेरे पतिदेव जी गर्मी से बेहाल हुए जा रहे हैं। फिर हम लोग अपने अगले मंदिर की तरफ बढ़ गए। तब तक पीछे से सारी लेडीज़ आ चुकी थी और यहाँ हम लोग अपने दूसरे मंदिर की तरफ पहुँच चुके हैं, जहाँ सारी लेडीज़ इकट्ठे होकर माता जी का भजन भी गा रही थी और माता जी की पूजा भी कर रहे थे। और फिर हम लोग बढ़ गए अपने अगले मंदिर की तरफ। हमारा अगला मंदिर हमारे आम की बाग में मतलब है, बीच में, आम की बाग के बीच में हमारा जो है मंदिर है, काली माता जी का मंदिर है ये। फिर जैसा कि आप देख सकते हैं सब लोग मंदिर पे पहुंच गए हैं और उसके बाद सबने पूजा पाठ स्टार्ट कर दी थी। और आप देख सकते हैं ये हरा भरा आम का बाग है मेरा। फिर जब मम्मी की पूजा हो गई तो उन्होंने माता जी को चुनरी और श्रृंगार का सामान वगैरह चढ़ाने के लिए हम दोनों को बुलाया। फिर हम दोनों ने साथ में माता जी की पूजा की, माता जी से आशीर्वाद लिया।
उसके बाद हम बढ़ गए अपने अगले मंदिर की तरफ। यहाँ पर भी हमने पूजा पाठ करके माता जी का आशीर्वाद लिया। उसके बाद सारी पूजा कंप्लीट करके हम लोग अपने घर की तरफ वापस चल दिए। तो बस मेरा व्लॉग इतना ही था। अंत तक इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। तो आप सभी को मेरा व्लॉग कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इसे शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.